नगर पंचाय सिर्गिट्टी में गुरुवार को नव निर्वाचित एल्डर्मेन ब्रिगववस्ती और हरपाल सिंग ने सपत ग्रहन लिया। सपत ग्रहन समारों में भाजपा के प्रदेश सद्धक्ष, धरमलाल कौसिक, महमंत्री भूपेन समन्नी एवं अन्य भाजपा करकरता उपस्तित रहे। अविजित सपत ग्रहन समारों में नए एल्डर्मेन ने सिर्गिटी को विकास के रहा पर आगे ले जाने की बात कही। इस दोरान धरमलाल कौसिक ने कहा कि भाजपा द्वारा योग्य और निस्ठावान एल्डर्मेन को चुना गया है, जो सिर्गिटी के विकास और लोगों के उमीद पर खरा उतरेंगे। उसमें कारे में और तेजी आएगे, उनका स्रहयोग मिलेगा और इस सिर्गिटी को एक आदर्स नगर पंचयाद बनाने में अपनी भूमिका का निर्वाह करेंगे। वही नए एल्डर्मेन और भाजपा के करकरताओं ने बताया कि बिरिगोवस्ती और हरपाल सिंग नगर पंचयाद सिर्गिटी को अपना पूरा पूरा योगदान देंगे जिसकी उन्हें उमीद है। उसका मैं पूरा ख्याल लगते हूँ चेत्र का अपने नगर पंचयाद के विकास करने में पूरा सायोग करूँगा। कोशिश रहेगी कि हर बाड का नजर रखूँ और हर बाड में जहां भी जो भी प्रोब्लम है उसका समाधान कराने के प्रियास करूँ। इस उसर पर नगर पंचयाद अध्यक्ष केसरी इंगोले ने नए इल्डर में को बढ़ाई दी। सबक अक्षभावन में नव निर्वाची दो एल्डर मेंनों की नुक्ति हुए हैं ब्रिगु अवस्ति जी और हरपाल सिंग जी ये सुरू से ही भाजपा से जुड़े हुए हैं और बहुत ही जुझारू और सयोगी और लोगों को मदद करने वाले के रूप में उभर करके आए हैं और आमें बहुत आशा है कि नगर पंचायत का जो परिवार जो अधूरा था वो अब नव निर्वाची येल्डर मेंनों की नुक्ति होने के बाद अब नगर पंचायत का परिवार पूरा हो गया है कारेक्टरम के समापन में भाजपा के सभी पारसदों ने भाजपा प्रदे सद्धेक्ष धरमलाल कौसीक और महामंत्री बुपेन समन्नी का अभार प्रकट किया इस दोरान भाजपा के करकरता सही नगरवासी भारी संक्या में उपस्तित रहे कैमरामन पुस्परंजन कस्टेप के साथ मनुच पाल की रिपोर्ट